सब्सक्राइब कीजिए Lakhaipur टीवी चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए नई अपडेट पाने के लिए।
हेलो दोस्तों, Lakhaipur टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं लखैपुरी और आज मैं बताने वाला हूं शुक्राणुओं की संख्या और गतिशीलता यानी स्पर्म काउंट और मोटिलिटी बढ़ाने के लिए हंड्रेड परसेंट इफेक्टिव आयुर्वेदिक योग के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं, स्पर्म काउंट की कमी मेल इनफर्टिलिटी का एक बड़ा कारण होता है, जिसकी वजह से संतान प्राप्ति में समस्या होती है। तो आइए जानते हैं स्पर्म काउंट और मोटिलिटी बढ़ाने वाले असरदार आयुर्वेदिक योग की पूरी डिटेल। दोस्तों, मैं जो बताने जा रहा हूं वह कुछ क्लासिकल आयुर्वेदिक दवाओं का कॉम्बिनेशन है, जिसे शुक्राणुवर्धक योग कह सकते हैं। इसके लिए आपको चाहिए होगा ashwagandhadi churna डेढ़ सौ ग्राम, gokshuradi churna तीस ग्राम, sidh makardhwaj दस ग्राम, पुष्प धनवा रस दस ग्राम और praval pishti पाँच ग्राम। बनाने का तरीका यह रहेगा कि सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर खरल करें और बराबर मात्रा की साठ पुड़िया बनाकर रख लें। जितना ज़्यादा खरल करेंगे उतना ही इफेक्टिव होगा। इसकी मात्रा मात्रा है इसे एक एक पुड़िया सुबह शाम भोजन के बाद खजूर साधित दूध से लेना है। अब आप सोच रहे होंगे कि खजूर साधित दूध क्या होता है, तो आइए मैं बता देता हूँ। खजूर साधित दूध बनाने का तरीका यह है कि ढाई सौ एम एल दूध में सात आठ दाना खजूर या छुहारा डालें और एक सौ एम एल पानी मिक्स कर उबालें। जब दूध आधा बचे तो थोड़ा ठंडा होने पर बताई गई पुड़िया खाकर ऊपर से यह दूध पीना है। यही खजूर साधित दूध होता है। आइए अब जानते हैं शुक्राणुवर्धक योग के फायदे। स्पर्म काउंट बढ़ाने के लिए यह एक बेहद असरदार फार्मूला है। स्पर्म क्वालिटी, क्वांटिटी और मोटिलिटी को बढ़ाकर संतान प्राप्ति में मदद करता है। तरह तरह की अंग्रेजी दवा खाकर थक गए हों तो भी यह नुस्खा अपना असर दिखाता है। यह वीर्य को गाढ़ा कर शीघ्र पतन और इरेक्टाइल डिस्फंक्शन जैसी समस्या को भी दूर करता है। इस योग को कम से कम लगातार तीन महीने तक यूज़ करना चाहिए। ज़ीरो स्पर्म काउंट वाले भी ट्राई कर सकते हैं। दवा शुरू करने से पहले त्रिफला चूर्ण खाकर पेट साफ कर लेना चाहिए। दवा का इस्तेमाल करते हुए हल्का सुपाच्य भोजन करें। खट्टी चीज़ें, अल्कोहल, फास्ट फूड और धूम्रपान का इस्तेमाल न करें।
Lakhaipur टीवी, असली आयुर्वेद।
अब इस वीडियो को लाइक कीजिए या दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट कीजिए। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। आज की इस जानकारी को आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक कर पढ़ सकते हैं। Thanks for watching. आज के इतना ही। जय हिंद, जय आयुर्वेद।